हे गाइस, तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप
OnePlus Nord C E three lite five G में
ऐप्स को हाइड कैसे कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइस सबसे पहले आपको फ़ोन की सेटिंग्स में चले जाना है। फ़ोन की सेटिंग्स में जाने के बाद गाइस यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा आपको सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलेंगे app lock और हाइड ऐप्स। तो हम यहाँ पर ऐप्स को हाइड करने वाले हैं तो हाइड ऐप्स पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको सारी ऐप्स शो हो जाएंगी। जिन ऐप्स को भी आप हाइड करना चाहते हैं सिंपली उनको सेलेक्ट करना है। जैसे गाइस आप किसी भी ऐप को सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर ये प्राइवेसी पासवर्ड सेट करने के लिए बोलेगा फर्स्ट टाइम, तो हमें सेटिंग्स पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर प्राइवेसी पासवर्ड सेट कर लेना है, तो हमें अपना प्राइवेसी पासवर्ड डाल लेना है यहाँ पर। उसके बाद ये कंफर्म के लिए बोलेगा तो कंफर्म में भी यही पासवर्ड हमें डाल देना है। इसके बाद सिक्योरिटी क्वेश्चन सेट करने के लिए बोलेगा तो सिक्योरिटी क्वेश्चन यहाँ से सेट कर लेना है और अपना ईमेल भी यहाँ से ऐड कर लेना है, ताकि फ्यूचर में कभी आप प्राइवेसी पासवर्ड भूल जाते हैं तो उसको रिकवर करने के काम आएगा। प्राइवेसी पासवर्ड सेट करने के बाद गाइज ये एक्सेस कोड सेट करने के लिए बोलेगा तो यहाँ पर अपना एक्सेस कोड भी सेट कर लेना है। उसके लिए आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पर अपना एक्सेस कोड सेट कर लेना है और ये एक्सेस कोड ऐसे ही स्टार्ट होगा और ऐसे ही लास्ट होगा। तो यहाँ पर मैं अपना एक्सेस कोड सेट कर लेता हूँ। सेट करने के बाद गाइज जिन ऐप्स को भी आप हाइड करना चाहते हैं सिंपली उनको सेलेक्ट कर लेना है यहाँ से। सेलेक्ट करने के बाद गाइज आपको होम स्क्रीन पे आ जाना है और वो ऐप्स आपकी होम स्क्रीन से हाइड हो जाएंगी। अब गाइज उनको एक्सेस करने के लिए सिंपली आपको डायल पैड पर जाना है। डायल पैड पर जाने के बाद गाइज अपना यहाँ पर एक्सेस कोड एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद गाइज यहाँ पर आपकी हिडन ऐप्स शो हो जाएंगी जो भी आपने हाइड कर रखी होंगी। यहाँ से उन ऐप्स को आप डायरेक्ट एक्सेस कर पाएंगे। अब गाइज अनहाइड करने के लिए वापस से आपको फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद गाइज सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में जाना है। उसके बाद हाइड ऐप्स में जाना है और जिन ऐप्स को भी आपने हाइड कर रखा है सिंपली उनको अनटिक कर देना है और ये आपकी ऐप्स वापस आ जाएंगी। तो इस तरह से गाइज आप
OnePlus Nord C E three lite five G में
ऐप्स को हाइड और अनहाइड कर पाएंगे। तो I hope guys आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe जरूर कर देना। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप स्माइलिंग।